बार फिर से मैं आज आपको फिर से 10 dream11 की विनिंग टीम सीधे दिखाने वाला हूँ। स्टैट्स वगैरह आज थोड़ा मतलब टाइम कम है, इसलिए क, आज रात के कल की जो मैच है उसके लिए स्टैट्स भी दूंगा और 10 टीम्स भी दूंगा। फिलहाल अभी देख लेते हैं मुंबई वर्सेस सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ की जो मैच है उस पर उसकी 10 टीमें देखने हैं तो उसको हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर क्लिक कर लीजिए। नीचे भी क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है, जैसे कि मैं हमेशा बताते रहता हूँ, लेकिन मैं my team पर जाके ऑलरेडी दस टीम्स बना के रख चुका हूँ, तो वहाँ पे ही मैं क्लिक करके आपको सभी टीमें प्रीव्यू करके दिखाऊंगा, किस किस को ले सकते हैं, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं वो भी मैं बताऊंगा। लेकिन दोस्तों फिर से एक बार एक कहूँगा कि चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं my team पर क्लिक करके। पहली टीम में आपको दिखा देता हूँ। पहली टीम में बाय क्लासेन और किशन दोनों को साथ में ले लूंगा। उसके बाद रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा, तिलक वर्मा। दोस्तों ये पांच ऐसे बल्लेबाज है जिसमें से किसे ले किसे छोड़े काफ़ी मुश्किल फैसला है। तो फिलहाल तो मैं इस इन सभी पांचों को एक साथ ले लूँगा। उसके बाद हार्दिक पांड्या और नीतीश रेड्डी दोनों को यहाँ पर एज ऑलराउंडर रखूँगा। और अब गेंदबाजी की बात करें तो पैट कमिंस और जसप्रीत बुमराह ये दोनों मेरे पास रहने वाले, जो कि बेस्ट साबित हो सकते हैं आपके लिए। दोस्तों बहुत ही बढ़िया टीम है और आप ज़रूर इस टीम का कैप्टन, मैं इस टीम का ट्रेविस हेड को बनाऊंगा तो रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। के ट्रेविस हेड भी आपको पता है ओपनिंग के लिए आते हैं और ज़बरदस्त काम कर जाते हैं। हार रोहित शर्मा भी बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में है, लेकिन पिछले दो तीन मैचेस से अच्छे फॉर्म में नहीं, तो इसीलिए कैप्टन मैं नहीं बना रहा अभी फिलहाल, उनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, हेड को कैप्टन बना रहा हूँ। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम पर चलते हैं। दूसरी टीम की अगर बात करें तो मैं यहाँ पर आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा कि मैंने यहाँ पर थोड़े चेंजेस शुरू कर दिए। ईशान किशन को अकेले को लूँगा, उसके बाद मैं क्लासेन को ड्रॉप करूँगा क्योंकि पिछले कुछ मैचेस से क्लासेन का बल्ला ठीक ठाक ही चल रहा है, इतना बहुत बढ़िया भी नहीं चल रहा है। उसके बाद यहाँ पर रोहित शर्मा रहेंगे, सूर्य कुमार यादव, ट्रेविस हेड रहेंगे, अभिषेक शर्मा और तिलक वर्मा। तो यहाँ पर ज़्यादा चेंजेस नहीं है। चेंजेस कहाँ पे है? ऑलराउंडर्स में शाहबाज अहमद को लूँगा और के नीतीश रेड्डी को लूँगा, क्योंकि दोस्तों हार्दिक पांड्या भी इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे, काफ़ी मुश्किल में दिख रहे हैं, तो इसलिए इनको ड्रॉप करूंगा। आप चाहे तो फिर उनको लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ड्रॉप करना थोड़ा बेटर रह सकता है। टी नटराजन, कोएट्जे और यहाँ पर तुषारा ने पिछले मैच में ज़बरदस्त गेंदबाजी की थी, तो उनको मैं इस टीम में ले लूँगा। तो कुल मिला के ये भी टीम अच्छी है। अगर आप देखें हार्दिक पांड्या और क्लासेन को ड्रॉप करने के बावजूद भी टीम बहुत ही बढ़िया है। इस तरह से भी रख सकते हैं, या फिर आपको फिर भी चेंजेस करने हैं तो आप चेंजेस भी कर सकते हैं। अभिषेक शर्मा को कैप्टन बनाऊंगा, ये भी ट्रेविस हेड के साथ काफ़ी ज़्यादा रन बना रहे हैं तो इनको कैप्टन, तो तिलक वर्मा को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। ये भी काफ़ी रन बना रहे हैं दोस्तों तिलक वर्मा, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ as a captain vice captain जा सकते हैं। उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं, वर्मा को कैप्टन, अभिषेक को वाइस कैप्टन, लेकिन अभिषेक को कभी कभी गेंदबाजी भी मिल जाती है, तो मुझे लगता है इनको कैप्टन बनाना ज़्यादा बेटर रहेगा। बहुत ही अच्छी टीम है, इसे भी क्लोज करते हैं। तीसरी टीम पर चलते हैं।
अब तीसरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर आप ज़रूर देख सकते हैं कि मैंने पिछली टीम में किशन को अकेले को लिया था, पहली टीम में दोनों को लिया था, किशन और क्लासन को। इस टीम में क्लासन को अकेले को ले रहा हूँ, पिछली टीम में किशन को अकेले रहा हूँ। मतलब हर एक वो ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ जिस जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। उसके बाद बैटिंग की बात करूँ तो रोहित शर्मा, सूर्यकुमार यादव, ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा, तिलक वर्मा, फिर से यहाँ पर पाँचों बल्लेबाज रहेंगे। यहाँ पर मैं फिलहाल तो अभी तो चेंजेस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कुछ ऐसी टीमें भी आपको देने वाला हूँ जिसमें मैं काफ़ी अच्छे अच्छे अलग अलग चेंजेस भी करने वाला हूँ। उसके बाद हार्दिक पांड्या को यहाँ पर रहने दूंगा, के नीतीश रेड्डी को ड्रॉप करके शाहबाज अहमद को इस टीम में ले लूँगा। तो मतलब यहाँ पर भी आप एक अच्छा प्लेयर आपको ड्रॉप ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन इसके वजह वजह एक अच्छा प्लेयर भी आपके पास वापस आ रहा है। इसके बाद आप पैट कमिंस को मैं लूँगा, जसप्रीत बुमराह और कोइट, इस तरह से तीन गेंदबाजों को यहाँ पर टीम में ले लूँगा। बहुत ही ये भी अच्छी टीम है और मैं अभी तक मतलब पांच टीमें आपको सेफ देने वाला हूँ और पांच टीमें थोड़ी रिस्की देने वाला हूँ। यहाँ पर देखेंगे तो मैं सूर्य कुमार यादव को कैप्टन और क्लासन को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों ही ज़बरदस्त हिटिंग कर सकते हैं, दोनों ही ज़बरदस्त स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर सकते हैं। सक्सेस हो जाए तो, तो आपको ग्रैंड लीग जरूर जिता सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं। यहाँ पर क्लासन को कैप्टन और सूर्य कुमार को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं इसी तरह से रखूँगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं। चौथी टीम पर हमें चलना है। चौथी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर ईशान किशन को ले लूँगा फिर से मैं। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो मैं सूर्य कुमार यादव, ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा, मतलब तीन ही बल्लेबाजों के साथ में जाने वाला हूँ जो कि ज़बरदस्त फॉर्म है। जैसे कि मैंने बताया रोहित शर्मा पिछले कुछ मैचेस से कुछ खास नहीं कर पा रहे, तिलक वर्मा को थोड़ा रिस्की में है लेकिन ड्रॉप कर रहा हूँ। लेकिन उसके बाद हार्दिक पांड्या और के नीतीश रेड्डी फिर से मेरे पास रहने वाले। लेकिन अभी तक मैंने सिर्फ बैटिंग पर बॉल ध्यान दिया था ज़्यादा और ऑलराउंडर पर देता हूँ। लेकिन ये देखिए पीयूष चावला, पैट कमिंस, जसप्रीत बुमराह, कोएट्जे, टी नटराजन, मतलब पांच ऐसे गेंदबाज जो विकेट टेकिंग गेंदबाज ले रहा हूँ जो कि आपको काफ़ी अच्छे से जिता सकते हैं, अर्निंग करा सकते हैं या फिर आपको ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर इस तरह से मैंने टीमें बनाई है। यहाँ पर अगर देखें तो किशन को मैं इस टीम का कैप्टन, हेड को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि किशन भी ज़बरदस्त है और हेड को ऑलरेडी हम कैप्टन बना चुके हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन और किशन को कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो किसी और को भी कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन आ, मुझे लगता है ये दोनों भी ज़्यादा बेटर रह सकते हैं। और आप, आप चाहे तो हेड को कैप्टन और किशन को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। एक अच्छी टीम है, इसे भी क्लोज करते हैं। चौथी टीम पर आपकी जगह पांचवी टीम पर अभी हम चलना है। पांचवी टीम में फिर से ईशान किशन मेरे पास रहने वाले और बैटिंग में यहाँ पर रोहित शर्मा, ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा और तिलक वर्मा। मतलब मतलब पिछली टीम में सूर्य कुमार यादव को लिया था इस और तिलक कुमार, माफ कीजिएगा तिलक शर्मा, तिलक वर्मा और रोहित को ड्रॉप किया था। इस बार उन दोनों को वापस ले लूँगा और सूर्य कुमार को ड्रॉप कर दूंगा। मतलब ये भी एक ऑप्शन है दोस्तों आपके पास, आप मतलब ऐसा भी कर सकते हैं, क्योंकि सभी ऑप्शन आपको चेक करने होंगे तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। उसके बाद हार्दिक पांड्या, मार्को यानसन, शाहबाज अहमद और नीतीश रेड्डी, इस तरह से ये पिछली कुछ टीमों में आपके पास बैटिंग ज़्यादा थी, उसके पिछले अभी जो ला चौथी टीम बताई उसमें हमारे पास गेंदबाजी ज़्यादा थी। इस बार देखिए ऑलराउंडर सभी को मतलब बेस्ट ऑलराउंडर्स ले लिए, हार्दिक पांड्या, मार्को यानसन, शाहबाज अहमद और के नीतीश रेड्डी। तो इस तरह से मैंने चार ऑलराउंडर लिए जो कि बेस्ट साबित हो सकते हैं आपके लिए। उसके बाद आप देखेंगे तो गेंदबाजी में भी मेरे पास कोइट्जे है और इस बार मैं तुषारा को ले रहा हूँ। यहाँ पर ये दोनों मुंबई के ज़बरदस्त गेंदबाज है, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी मार्को यानसन, शाहबाज अहमद, के नीतीश रेड्डी ये तीनों गेंदबाजी डालते हैं। आ, मतलब हर बार तो शाहबाज अहमद और नीतीश रेड्डी को नहीं, लेकिन मार्को यानसन पूरे चार ओवर करेंगे मेरे ख्याल से, और शाहबाज अहमद और नीतीश रेड्डी दो दो ओवर तो कम से कम पूरा करेंगे, और हार्दिक पांड्या भी एक ऑप्शन है। तो यहाँ पर मैंने पूरी संतुलित टीम बनाने की पूरी कोशिश की है। तो रोहित शर्मा को अभी तक कैप्टन नहीं बनाया था, वाइस कैप्टन ही बनाया था, तो लेकिन इस बार कैप्टन बना दूंगा और अभिषेक शर्मा को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। ये दोनों भी ज़बरदस्त ओपनर है और ज़बरदस्त बैटिंग कर सकते हैं और अभी तक उन्होंने किया भी है कई बार, तो इसीलिए ऐसा किया है मैंने। इस तरह से अब इस टीम को क्लोज करते हैं, छठी टीम पर चलते हैं। यहाँ से मैं थोड़ी रिस्की टीम आपको दिखाना शुरू करूँगा। अब आ, सबसे पहले छठी टीम की बात करो तो मैंने फिर से देखे तो हेनरिक क्लासेन और ईशान किशन दोनों को ले लिया है। उसके बाद अगर देखें तो सूर्य कुमार यादव, ट्रेविस हेड, वधेरा को इस टीम में मैं ज़रूर शामिल करूंगा, अब्दुल समद को शामिल करूंगा और तिलक वर्मा को शामिल करूंगा। मतलब रिस्की ज़रूर है दोस्तों ये दोनों टीम, मतलब दोनों अब्दुल समद और वधेरा, लेकिन कई बार ये अच्छे खेलते हैं और ड्रीम टीम में रहते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इनको ज़रूर लूँगा। उसके बाद हार्दिक पांड्या और नीतीश रेड्डी तो है ही मेरे पास, लेकिन इसके बाद अगर देखेंगे तो गेंदबाजी में मैंने भुवनेश्वर कुमार और जसप्रीत बुमराह को लिया है। मतलब कई ऐसे प्लेयर है जो हमारे थोड़े रिस्की साबित हो सकते हैं, लेकिन अच्छा कर जाए तो वही आपके लिए ब्रह्मास्त्र साबित हो सकते हैं और आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। क्लासेन को अभी तक कैप्टन नहीं बनाया था, बना लूंगा, और ईशान किशन को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों बेस्ट है और दोनों अच्छी कीपिंग के साथ साथ हिटिंग पावर भी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसीलिए इन दोनों के साथ as a captain vice captain आप जरूर जा सकते हैं। चाहे तो उल्टा कर सकते हैं, ईशान किशन को कैप्टन, क्लासेन को वाइस कैप्टन। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सातवीं टीम पर चलते हैं। सातवीं टीम में मैं फिर से क्लासेन के साथ ही जाऊंगा। उसके बाद अब रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, अभिषेक शर्मा और तिलक वर्मा। यहाँ पर मैंने अगर आप देख रहे हैं तो मैंने ट्रेविस हेड को ड्रॉप किया।
दोस्तों आप ऐसा मत समझिए कि एक बड़ा प्लेयर है तो उसे हमें हर टीम में लेना है। आपको कहीं ना कहीं हर हर संभावना को मतलब यहाँ पर उतारना है। हो सकता है आज ट्रेविस हेड अच्छा ना करे, अभिषेक शर्मा अच्छा करे, तो इस जगह पे मैं अभिषेक शर्मा और क्लासेन दोनों को ले लूँगा। और उसके बाद शाहबाज अहमद और यहाँ पर मार्को यानसन को ले लूँगा। हार्दिक पांड्या को यहाँ पर फिर से ड्रॉप कर दूंगा। गेंदबाजी की बात करूँ तो भुवनेश्वर कुमार, जयदेव उनादकट, कोएट्जे और तुषारा। यहाँ पर आप चाहे तो बुमराह को भी ले सकते हैं, लेकिन बुमराह को बहुत ही ज़्यादा लोग लेंगे और वो अगर हर किसी के पास रहता है और वो विकटें भी लेता है तो ज़्यादा हमें फ़ायदा नहीं होता। लेकिन कुछ ऐसे अगर हम प्लेयर चूज़ कर लेते हैं जो कि ज़्यादा लोगों के पास नहीं होते और वो हमारे पास होते हैं और वो सच में अच्छा कर जाए तो हमें ज़्यादा फ़ायदा होता है और हमारी रैंक ज़्यादा अच्छी आती है। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने बुमराह को ड्रॉप किया। तिलक वर्मा को कैप्टन, रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि ये दोनों भी काफ़ी अच्छे रन बना रहे हैं। तिलक वर्मा भी कंसिस्टेंटली अच्छे कर रन बना रहे, तो आप ज़रूर जा सकते हैं as a captain vice captain इन दोनों के साथ। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, आठवीं टीम पर चलते हैं। अब आठवीं टीम की अगर बात करूँ ना दोस्तों, तो यहाँ पर देखेंगे तो क्लासेन और किशन दोनों को साथ ले लिया फिर से। रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा और तिलक वर्मा, इस तरह से पांचों फिर से मेरे पास बेस्ट बल्लेबाज अब इस टीम में ले लिए। हार्दिक पांड्या और शाहबाज अहमद को इस टीम में लूँगा, के नीतीश रेड्डी को ड्रॉप कर दूंगा। और गेंदबाजी में पैट कमिंस और कोएट्जी, यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि मैंने कोई भी रिस्क लिया है। ये भी टीम काफ़ी अच्छी है और संतुलित है और सभी करीब करीब अच्छे प्लेयर हमारे पास आ चुके हैं। इसके बाद रोहित शर्मा को कैप्टन, ईशान किशन को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों मुंबई इंडियंस के लिए ओपनिंग के लिए आते हैं, तो यहाँ पर उन दोनों को साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन लगा लीजिएगा। हो सकता है ज़बरदस्त ओपनिंग हो जाए और ये आपको ग्रैंड लीग जिता दे, तो इसीलिए ये भी एक चांस लेना ज़रूरी है दोस्तों, और ज़रूर आप इस टीम को भी ट्राई कर सकते हैं। चलिए ये भी टीम अच्छी खासी हो चुकी है, इसे क्लोज करते हैं, नौवीं टीम पर चलते हैं। अब नौवीं टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर मैंने देख सकते हैं क्लासेन को ले लिया है दोस्तों। उसके बाद रोहित शर्मा, ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा, तिलक वर्मा, चारों फिर से अपने मतलब ओपनर ले लिए है चारों। दो मतलब ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा सनराइजर्स के ओपनर है, खतरनाक है। तिलक वर्मा, माफ कीजिएगा यहाँ पर ईशान किशन को नहीं लिया है मैंने, और रोहित शर्मा और तिलक वर्मा दोनों अच्छे खेल रहे हैं तो इसीलिए इन दोनों को ले रहा हूँ। ऑलराउंडर में सिर्फ हार्दिक पांड्या को लूँगा, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। गेंदबाजी में आपके पास फिर से चार पांच ऑप्शन रहने वाले, पीयूष चावला, भुवनेश्वर कुमार, जयदेव उनादकट, टी नटराजन और तुषारा। मतलब इसके बाद साथ साथ हार्दिक पांड्या भी एक अच्छे ऑप्शन है मुंबई के लिए, तो ये भी एक गेंदबाजी में भी और बल्लेबाजी में दोनों में पकड़े जा सकते हैं, तो इसीलिए ये भी टीम बहुत ज़बरदस्त बनी है, आप चाहे तो ज़रूर यूज कर सकते हैं। ट्रेविस हेड को कैप्टन, अभिषेक शर्मा को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। ये भी दोनों ज़बरदस्त अभी तक ओपनिंग करते आए, कई बार इन्होंने काफ़ी खतरनाक ओपनिंग दी है, तो इसीलिए इन दोनों को साथ में भी कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना ज़रूरी है। तो इसीलिए मैंने इस तरह से इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन लगा दिया है। चाहिए तो इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं। दसवीं और आखिरी टीम देख सकते हैं।
अब दसवीं और आखिरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर मैंने क्लासेन को अकेले को लिया है, ईशान किशन को फिर से ड्रॉप रखा है, रोहित शर्मा, ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा और एन वधेरा को ले रहा हूँ। यहाँ पर भी वधेरा भी ज़बरदस्त प्लेयर है, हालांकि इतना परफॉर्म नहीं कर पाए लेकिन ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। हार्दिक पांड्या, के नीतीश रेड्डी दोनों को यहाँ पर ले रहा हूँ। उसके बाद पीयूष चावला, जयदेव उनादकट, पैट कमिंस और जसप्रीत बुमराह। हर जगह पे मैं सेम प्लेयर नहीं ले रहा हूँ, काफ़ी चेंजेस रख रहा हूँ क्यों, ताकि आपको ग्रैंड लीग जीतने में आसानी हो। तो इसी तरह से ये भी टीम बढ़िया है। हार्दिक को कैप्टन और नीतीश रेड्डी को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। हार्दिक को तो काफ़ी लोग बनाएंगे, नीतीश रेड्डी को काफ़ी कम लोग बनाएंगे और सच में अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते हैं तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए मैंने ऐसी टीम बनाई है। फिर भी आप अगर मेरे किसी भी टीम में कुछ भी चेंजेस करना चाहेंगे तो ज़रूर कर सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं। इन इनफैक्ट मैं ज़रूर कहूँगा कि आप अपने मेरी टीमों में इक्का दुक्का चेंजेस ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हर कोई सेम टीम लगाएगा, सभी का जीतना तो पॉसिबल नहीं है। तो अगर आप एक दो चेंजेस अपने दिमाग से लगाते हैं तो हो सकता है आपका आपके जो एक दो प्लेयर है वो भी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर जाए और आपको ग्रैंड लीग जिता दे, तो इसीलिए चेंज कर सकते हैं। दोस्तों फिर से कहूँगा, टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकता हूँ क्या किसे ड्रॉप किया गया, उसकी जगह किसको लिया गया, और साथ ही साथ कुछ और टीमों के स्क्रीनशॉट शेयर करने की भी कोशिश करूँगा। साथ ही साथ दोस्तों फिर से रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।